बच्चों, आज दिनांक 10 दिसंबर 2020 क्लास वर्ग प्रथम से दसम वर्ग तक विषय गीता पाठ अध्याय एक श्लोक नंबर बाईस पढ़ाई होने जा रही है। आप इस श्लोक को भाव में पढ़ना अति आवश्यक है, क्योंकि जब भाव भाव में पढ़िएगा इस श्लोक को तो आप में भक्ति की भावना जगेगी, भगवान के प्रति श्रद्धा बढ़ेगी। इसलिए जो भी श्लोक पढ़िए संस्कृत का, वह तन मन पवित्र मन से पढ़िए, स्वच्छ मन से पढ़िए, तब किताब भी पढ़ने आप लोग को आएगा, श्लोक भी पढ़ सकते हैं संस्कृत किताब को, और आप में एक चरित्र, एक महान चरित्र का निर्माण होगा। आप में सज्जनता का भाव उत्पन्न हो जाएगी। आप में जो भी विषय में आपको कड़ाई कड़ा लग रहा है पढ़ने में, वह आसान हो जाएगा। मेहनत की में करने से आपको सफलता अवश्य मिलेगी। आप भगवान के प्रति श्रद्धा अवश्य रखिए। तो हम श्लोक शुरू करते हैं। यावदेता त्रिरीक्षे हम योधु कामानवस्थितान् कैमर्या सह योद्धेव्यम् अस्ति अस्मिन् अरणं समुधमे। यावदेता त्रिरेक्षे हम योधु कामा कामानवस्थितान् कैर्मया सह योद्धेव्यम् अस्मि अरण्ये असमुधमे। देखिए, समझने की कोशिश कीजिए। यावदेता त्रिरीक्षे हम योधु कामानवस्थितान् कैमर्या सह योद्धव्यम अस्मिन् समुधमे। अर्थ है बच्चों, जैसा कि आप लोगों को मालूम होगा, यह जो गीता पाठ है यह अध्याय एक का है और यह श्लोक नंबर बाईस का है। यह संवाद जो है संजय और धृतराष्ट्र का प्रसंग है। जैसा कि आप लोग माँ जानते होंगे कि इस आपको जानते होंगे कि भगवान श्री कृष्ण के कहने के बाद भी जब दुर्योधन नहीं माना था, तब युद्ध दोनों दल में, पांडवों और कौरवों में युद्ध का फिकुल बिगुल बज चुका और हृषिकेश भगवान, हृषिकेश जो हैं भगवान श्री कृष्ण से क्या कहें जो सुनिए। हृषिकेश भगवान श्री कृष्ण से बोले, हृषिकेश भगवान श्री कृष्ण से बोले कि जब तक मैं जब तक मैं युद्ध क्षेत्र में डटे हुए युद्ध के अभिलाषी इन विपक्षी योद्धाओं को भली प्रकार देखा देखा है कि इस युद्ध रूप व्यापार में मुझे किनके किनके साथ युद्ध करना योग्य है, तब तक उसे खड़ा रखिए। जबकि जय अर्जुन, आप लोगों को मालूम होगा कि भगवान श्री कृष्ण अर्जुन को ललकारे थे कि अब कोई उपाय नहीं है, अब युद्ध करना ही होगा अर्जुन। इसलिए अर्जुन भी पांडवों के, पांडवों सेना के साथ युद्ध करने के लिए महाभारत संग्राम, महाभारत युद्ध महाभारत युद्ध के संग्राम में आ पहुँचे। पांडवों और कौरवों के बीच दोनों दल आमने सामने हो गए। इसलिए बच्चों कि हृषिकेश भगवान श्री कृष्ण से बोले कि जब तक कि मैं युद्ध क्षेत्र में डटे हुए डटे हुए युद्ध के अभिलाषी, जो युद्ध के अभिलाषी हैं, ये पांडव लोग कह रहे हैं, अर्जुन जी कह रहे हैं कि जो युद्ध के अभिलाषी हैं, युद्ध के अभिलाषी कौन थे? दुर्योधन थे, कौरव लोग थे। इन विपक्षी योद्धाओं को भली प्रकार देख लूँ कि इस युद्ध रूप व्यापार में मुझे किनके साथ युद्ध करने, युद्ध करना योग्य है। मैं किसके साथ वहाँ कौरवों के, के साथ कि किनके साथ मैं युद्ध कर करूँगा, तब तक उसे खड़ा रखिए। कहने का मतलब हुआ कि अब जो है बच्चों, इस बाईसवां श्लोक में यही बताया गया है कि पांडवों और कौरवों, पांडवों, पांडव लोग और कौरवों लोग के बीच यह भयंकर युद्ध का बिगुल बज चुका, बज गया। अब जो है युद्ध होना संभावी हो गया। इसलिए इस गीता पाठ को आप लोग समझिए और पढ़िए। पढ़ने से भी आपका ज्ञान बढ़ेगा। संस्कृत पढ़ने से तो भगवान भी ललायित होते हैं। आप जो है संस्कृत को पढ़िए, पढ़ने के लिए आ जाएगा। पढ़ना संस्कृत कोई कड़ा शब्द नहीं है। मेहनत कीजिए और आज गीता पाठ के शुभ अवसर पर आपको और आपके समस्त परिवार को हार्दिक शुभकामनाएं प्रदान करता हूँ। जय जय हिंद और धन्यवाद।